दुनिया की हर औरत की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से वो अपनी दुश्मन खुद बन के बैठी हुई है और वो अपने आप को प्रूव करने में लगी हुई है कि मैं बेस्ट हूँ, मैं सबसे अच्छी हूँ। अरे भाई, प्रूव क्यों करना अगर अच्छे हो तो? अब मुझे ही ले लो, एक टाइम होता था मुझे लगता था नहीं यार मेरा घर टिच बिच दिखना चाहिए, मेरे कपड़े सारे सही जगह पे होने चाहिए, मेरे मेकअप का सामान सारा सही जगह पे होना चाहिए, सारा घर खूबसूरत दिखना चाहिए, क्रॉकरी जगह पे, हर चीज़ जगह पे, बाहर जाऊं तो मुझे ऐसे बैठना है, ऐसे उठना है, ऐसे बात करनी है, ठीक है, अगर कोई आ, कोई बात करता है तो उसका ऐसे रिप्लाई करना है। हमेशा बस एक ही चीज़ की है, अपने आप को प्रूव करना है कि मैं सबसे बेस्ट औरत हूँ या मैं अच्छी औरत हूँ या मेरे से आगे और ऊपर कोई नहीं है। But was I right? Do you think so? No, I was wrong. इससे मैंने खुद के साथ क्या किया, इस परफेक्शन के चक्कर में मैंने अपनी ज़िंदगी का बेड़ा गर्क कर लिया। क्योंकि हैं हम सारे इंसान, दिन में होते हमारे पास 24 घंटे ही हैं और उन 24 घंटों में से अगर आप लगाएं तो 20 घंटे मैं सिर्फ इन सारी चीज़ों को इंपॉर्टेंस देने की कोशिश कर रही थी जो चीज़ें मेरे लिए लीस्ट इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट एक औरत के लिए क्या होना चाहिए? सबसे इंपॉर्टेंट यार उसकी हेल्थ होनी चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट उसका पीस ऑफ माइंड होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट उसकी अपनी सेल्फ केयर होनी चाहिए। ये तीन चीज़ों को तो मैंने कभी प्रायोरिटाइज किया ही नहीं लाइफ में। लेकिन आज इतने सालों के बाद, बीमारियों से लड़ने के बाद, डिप्रेशन से लड़ने के बाद, लोगों से लड़ने के बाद, मैंने एक लेसन सीखा है जो आज मैं आपको फ्री में दे रही हूं। अपने से प्यार, अपने आप को प्रायोरिटाइज करना, अपनी मेंटल वेलबींग को ध्यान रखना, अपने आप को खुश रखना सबसे पहले जरूरी है। बारह बज रहे हैं, मैं सुबह उठी, उठने के बाद से लेके अभी तक मैंने घर का डक्का नहीं तोड़ा, मैंने कोई काम नहीं करा, ठीक है। घर टिचबिच करके सोई थी रात को मैं, अब सुबह उठी हूं, सबसे पहले मैंने क्या करा, सबसे पहले मैंने अपने लिए ये बनाया, ये है मेरा डिटॉक्स जूस, ठीक है जी। और मैं झूठ नहीं बोल रही आपको, ये डिटॉक्स जूस मैं अभी आराम से एक डेढ़ घंटा यहाँ पे लेग्स मैंने टेबल के ऊपर रख लेनी है, सामने कुछ मैंने भजन लगा लो, कोई अच्छी चीज लगा लो, जो भी आपको सुनने के लिए अच्छा लगता है, मोटिवेशनल लगा लो। बैल्कनी मेरी खुली हुई है, पंछियों की आवाज मुझे आ रही है, पांच मिनट धूप में खड़ी हो जाऊंगी, अपने साथ टाइम स्पेंड कर रही हूँ यार मैं। कभी कभी छोड़ो घर, छोड़ो धंधे, छोड़ो चीजें, छोड़ो लोगों को, अपने लिए जीना सीखो मेरी बहनों। जिस दिन ये करना शुरू कर दोगे ना, चेहरे पे रौनक अपने आप ही आ जाएगी। और जब आप एक औरत होने के नाते खुश होते हो ना, तो आपके आसपास वाले ऑटोमेटिकली ही खुश रहना शुरू हो जाएंगे। Try this one tip and मुझे बताइएगा कमेंट्स में कि अगर आपने ये किया और आपको उसके बाद कैसा लगा।